हेलो फ्रेंड्स, बहुत बहुत स्वागत है आपका मेरे चैनल पे। और आज हम मैंगो से एक ऐसा जूस बनाएँगे जो बिल्कुल फ्रूटी या फिर स्लाइस जैसा लगेगा। आप एक बार बनाएँगे ना तो फिर बार बार बनाएँगे और आपके बच्चों को ये बहुत ही पसंद आने वाला है और बिना केमिकल के बहुत ही आसानी से ये घर में बन जाएगा। तो चलिए बनाते हैं मैंगो का ये जूस। तो इसके लिए सबसे पहले मैंने यहाँ पे दो पके आम लिए हैं और एक कच्चा आम लिया है। इसी तरीके से आपको लेना है। पके हुए आम का आधा कच्चा आम लेना है, यानी कि दो पके आम और एक कच्चा आम। और ज़्यादा बनाना है तो आप इसका डबल कर लीजिएगा। अब सारे आम का मैं छिलका निकाल कर इन्हें पीसेस में काट लूँगी। तो मैंने यहाँ पे पके वाले आम तो काट लिए, कच्चे वाला आम को भी मैं काट लेती हूँ। और ये आम ज़्यादा खट्टा नहीं है, थोड़ा कम खट्टा है। और देखिए एक गिलास मैंने चीनी ली है और एक पतीले में ये चीनी डाल दी है और एक गिलास से ज़्यादा यानी कि डेढ़ गिलास जितना इसमें हम पानी डाल देंगे और एक शुगर सिरप तैयार कर लेंगे। और अगर आप खट्टा आम लेते हो ना कच्चा वाला तो उसके लिए फिर आपको चीनी ज़्यादा डालनी पड़ेगी। तो खट्टा आम लेंगे तो चीनी ज़्यादा डालिएगा आप। अब देखिए उधर हमारा शुगर सिरप तैयार हो रहा है, इधर हम आम की प्यूरी बना लेते हैं, एक पल्प बना लेते हैं। तो पहले मैं पके आम का बना लेती हूँ, फिर कच्चे आम का, क्योंकि मिक्सर जार छोटा है तो दोनों साथ में नहीं बन पाएँगे, तो दोनों को अलग-अलग करके मैं इसकी प्यूरी बना लूँगी। और देखिए इधर हमारा शुगर सिरप लगभग तैयार है। जस्ट शक्कर को मेल्ट करना है हमें बस। और देखिए यहाँ पे मैंने पके वाले आम को पीस लिया है, उसकी प्यूरी बना ली है और ये शुगर सिरप मैं ऐड कर देती हूँ। इसके बाद मैं कच्चे वाले आम का पल्प भी इसमें ऐड कर दूँगी। तो अब मैं इसमें कच्चे वाले आम का पल्प भी ऐड कर दूँगी और बहुत अच्छे से फिर हम मिक्स कर लेंगे इसे। तो दोनों पल्प को, कच्चे पके आम के दोनों पल्प को हम अच्छे से मिक्स कर लेंगे इसमें। और मिक्सर जार को धोकर थोड़ा सा पानी मैंने इसमें डाल दिया है और इसे अच्छी तरीके से हमें मिक्स करना है ताकि शुगर सिरप और आम का पल्प एक हो जाए। और इसमें जो है ना थोड़े थोड़े से मैंगो बाइट्स रह गए हैं, तो लास्ट में जब हम इसे छानेंगे ना तब बहुत अच्छे हो जाएँगे, ये भी स्मूथ हो जाएँगे। आप लास्ट तक देखिएगा। तो ये देखिए ये मिक्स कर दिया है मैंने और मैं थोड़ा सा आधे चम्मच जितना इसमें विनेगर डालती हूँ, यानी कि वाइट कि ये सिरका जो है ना प्रिजर्वेटिव का काम करेगा और पंद्रह दिन तक आराम से आप फ्रिज में इस फ्रूटी या फिर जूस को रख पाएंगे और पी पाएंगे।
सिरका।
तो देखिए उसे भी मिक्स कर दिया। अब गैस का फ्लेम बढ़ा देना है हमें और अच्छे से इसमें एक उबाल दे देना है। तो देखिए अच्छे से एक खौल आ गया है इसमें, आप देख सकते हैं इस तरीके से। और अच्छे से खौल आने के बाद हम गैस के फ्लेम को कर देंगे बंद। और देखिए अभी इस तरीके से है ये। इसे अब हमें छानना होगा एक छन्नी से।
तो देखिए यहाँ पे मैंने एक छन्नी ले ली है बड़े साइज़ की और नीचे एक पतीला रख लिया है और इसमें मैं थोड़ा थोड़ा करके छान लूँगी। अभी गर्म ही है ये। तो देखिए ऐसे डाल के और मैं कैसे छान रही हूँ, देखिए ऐसे ही आपको छानना होगा ये, ताकि एकदम स्मूथ मार्केट जैसा बने और इसका टेस्ट बिल्कुल वैसे ही आएगा। आप एक बार ट्राई कीजिए और मुझे बताइएगा ज़रूर, आपको बहुत पसंद आने वाला है और आपके बच्चों को भी। तो इस पल्प को देखिए, ऐसे हमें इस छन्नी से छानना है और बहुत आसानी से ये छन जाएगा। तो देखिए यहाँ पे मैंने छान लिया है, अब दूसरा जो बचा है उसे भी छान लूँगी। ऐसे करते मैं सारे को छान लूँगी इस तरीके से और लास्ट में है ना बस थोड़ा सा फाइबर इसके जो रेसे हैं ना वो रह जाएँगे। तो देखिए थोड़े रेसे जो रह गए थे उसमें मैंने और पानी डाल दिया है और फिर से मैं इसको छान लेती हूँ। तो पानी डालने के बाद इसको फिर से छान लूँगी और बस फिर थोड़े से रेसे रह जाएँगे, उसे हम फेंक देंगे। तो इस तरीके से छान लेंगे। अब ये छन गया है और पानी डाल के और निकाल लेते हैं, इसमें कुछ पल्प थोड़ा बचा हो तो। वैसे भी हमें ये जूस बनाने के लिए इसमें पानी तो ऐड करना ही है। तो छान लिया है। अब ये बच गए हैं रेसे, तो इसे हम फेंक देंगे थोड़े से जो बच गए हैं। ये देखिए ये बच गए हैं ना, इसे मैं फेंक दूँगी। और इसमें मैंने छः से सात गिलास जितना पानी ऐड किया है। और अब ये इसमें गाढ़ा ही है अभी भी, तो हम दूसरे पतीले में ट्रांसफ़र कर लेते हैं। पहले जो मैंने लिया था ना थोड़ा बड़ा वाला, ये वाला, और इसमें जो पानी है ना ये अच्छा ही है, तो बस इसमें मैं इसको ट्रांसफ़र कर लूँगी। और मार्केट जैसा हम इसको पतला बनाएँगे, लेकिन मैंने उससे थोड़ा गाढ़ा रखा था। अगर आपको उतना ही पतला बनाना है ना तो आपको स्टार्टिंग में चीनी थोड़ी ज़्यादा लेनी पड़ेगी। और देखिए मैं इसमें और पानी ऐड करती हूँ। दो लीटर जितना मैंने इसे बना दिया है, दो लीटर से भी आधा गिलास ज़्यादा ही बना था मेरा ये। तो देखिए कितना कैसा है, कितना गाढ़ा कितना पतला आप देख सकते हैं। और टेस्ट तो इसका एकदम औसम है। और इसको फ्रिज में रखते हैं, रूम टेम्परेचर पे आने देंगे और फिर इसको फ्रिज में रखेंगे और ठंडा ठंडा इसको सर्व करेंगे। तो बहुत ही मज़ेदार drink लगेगा ये। तो मैं इसको रख देती हूँ फ्रिज में, रूम टेम्परेचर पे आ गया है अब ये थोड़ी देर बाद। तो देखिए फ्रिज में कुछ तीन चार घंटे रखने के बाद मैंने निकाला है, तो ये ठंडा हो गया है और अब मैं इसे सर्व कर देती हूँ। तो आप भी इसी तरीके से इसे बढ़िया ठंडा कीजिए और सर्व कीजिए, बहुत ही मज़ा आएगा आपको। और कैसा लगा ये drink मुझे ज़रूर बताइएगा, ये mango drink. और अगर पसंद आई हो recipe तो लाइक कीजिए और शेयर कीजिए। कमेंट सेक्शन में कमेंट्स करके ज़रूर बताइएगा कैसा लगा। Thanks for watching. मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट recipe के साथ।